हेलो दोस्तों, मैं हूं दानिश, स्वागत है आपका Digital Danish पे। ऑनलाइन प्रोडक्ट कैसे सेल करने हैं, ई कॉमर्स और ड्रॉप शिपिंग हो या कोई ई कॉमर्स प्लेटफॉर्म हो, हम आपको इस चैनल पे बताते हैं और साथ ही साथ कैसे बिजनेस को ग्रो करना है इससे भी आपको रूबरू करवाते हैं। तो पिछले काफ़ी टाइम से मेरे पास कमेंट आ रहे थे कि amazon पे कैसे प्रोडक्ट सेल करने हैं, किस तरीके से amazon पे सेलर अकाउंट बनाना है। तो मैंने कुछ वीडियो आपके लिए बनाए थे, बट आज मैं आपके लिए एक ऐसे एक्सपर्ट को लेकर आया हूँ जिसको आप जानते होंगे, यूट्यूब पे बहुत फेमस हैं, बहुत अच्छी प्राइम नॉलेज देते हैं। तो मैं बहुत बहुत स्वागत करूंगा अपने चैनल पर अर्जुन राज पुरोहित जी का, जिनका यूट्यूब पे बहुत फेमस चैनल है सेलर स्टोरी के नाम से, और वो amazon से रिलेटेड मतलब बहुत वैल्यूएबल नॉलेज प्रोवाइड कराते हैं। तो बहुत बहुत स्वागत है अर्जुन आपका मेरे चैनल पे।
Thank you thank you Danish भाई। सबसे पहले मैं आपका धन्यवाद करना चाहूँगा, आपने इनवाइट किया मुझे अपने चैनल पे, और मुझे लगता है कि भाई आज जो कन्वर्सेशन होगी या फिर जो भी डिस्कस होगी वो हमारी ऑडियंस के लिए जो है वो हेल्पफुल रहेगी। तो thank you very much.
बिल्कुल, मेरी कोशिश ये रहती है कि मैं अपने चैनल पे ऐसे एक्सपर्ट्स को लेके आऊँ ताकि जो हमारी ऑडियंस है, जो व्यूअर हमारा अपना कीमती वक्त निकाल के हमारी वीडियो देखते हैं, उनको अच्छी नॉलेज मिले, उसको बिजनेस में इम्प्लीमेंट करें और अपने रेवेन्यू को इंक्रीज़ करें।
बिल्कुल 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 बिल्कुल।
तो बहुत फास्ट वे में ये इंटरव्यू रहने वाला है और वैल्यूबल रहेगा। तो मैं बहुत जल्दी से आपसे, आपके मुंह से ही आपकी जर्नी के बारे में जानना चाहूँगा कि आपने कब स्टार्ट किया, कैसे स्टार्ट किया।
तो दानिश जी ऐसा है कि मैंने बिज़नेस जर्नी तो शुरू की थी आज से दस साल पहले। मैंने अभी रिसेंटली एक वीडियो डाला था, दस साल पहले जो मैंने अपनी बिज़नेस जर्नी शुरू की थी इसी मंथ में, तो पूरे दस साल कंप्लीट हो गए। मैंने एक्चुअली में ऑफलाइन बिजनेस से जो है वो शुरू किया था।
जी
मेरी एक, एक दुकान थी जहाँ पे मैं लैपटॉप के पार्ट्स या फिर जो भी कंप्यूटर एक्सेसरीज है वो सेल करता था। लेटर ऑन जो है वो वहाँ पे इतने रिजल्ट्स नहीं मिले, तो उसके बाद में मैं धीरे धीरे जो है वो ऑनलाइन में शिफ्ट हो गया। फिर उसके बाद में amazon पे सेलिंग करना शुरू किया, बाकी जो मार्केट प्लेस है जैसे फ्लिपकार्ट हो गया वहाँ पे सेल करना शुरू किया। उस टाइम में स्नैपडील और शॉपक्लूज ये भी प्लेटफॉर्म ज़्यादा चलते थे, तो वहाँ पे भी सेल करना शुरू किया। फिर अपनी वेबसाइट भी बनाई और धीरे धीरे करते जो है वो पूरा का पूरा बिजनेस जो है वो ई कॉमर्स पे मैंने अपना शिफ्ट कर लिया। हाँ, तो बस वही था कि धीरे धीरे पूरा ई कॉमर्स पे शिफ्ट हो गया, और पहले ऑफलाइन बिजनेस था, उसके जस्ट लगभग एक साल बाद में पूरा ई कॉमर्स पे शिफ्ट हो गया।
अच्छा अर्जुन भाई, जब पहला ऑर्डर amazon के थ्रू या फिर ऑनलाइन के थ्रू जब आया था, वो पल आपको याद होगा, वो थोड़ा सा शेयर कीजिए कि कितना टाइम लगा था पहला ऑर्डर आने में और क्या आपका एक्सपीरियंस था।
ज़्यादा टाइम नहीं लगा था एक्चुअली में। जो पहला ऑर्डर आया था ना वो मेरे को मिल गया था, मतलब नेक्स्ट डे मिल गया था। और वो मतलब एक अलग, मैं उसको ना वर्ड्स में एक्सप्लेन नहीं कर सकता, क्योंकि उस समय क्या है कि ई कॉमर्स के बारे में ज़्यादा जानते नहीं थे।
ओके
ये लग, बात लगभग दो हज़ार तेरह के लगभग की बात है, तो उस टाइम ज़्यादा ई कॉमर्स या ऑनलाइन सेलिंग के बारे में नहीं जानते थे। तो एक अलग खुशी थी कि भाई कुछ कोई प्रोडक्ट हमसे कोई कस्टमर मंगा रहा है देश के किसी अलग कोने में बैठा हुआ, उसने हम पे ट्रस्ट किया, उसने पेमेंट भी की, तो मतलब एक अलग जो है वो खुशी उसके अंदर फील हुई और लगा कि हाँ हम कुछ अलग कर रहे हैं।
जी।
दस साल की जर्नी आपकी ई कॉमर्स मतलब प्लेटफॉर्म पे हो गई है, मतलब एक बहुत बड़ी बात है। उस टाइम तो लोग जानते भी नहीं थे। I think two thousand thirteen जब आप बात कर रहे हो, उस टाइम तो मैं एम बी ए कर रहा था, फाइनल में था।
हम्म हम्म हम्म
उस टाइम ऑनलाइन शॉपिंग का इतना क्रेज़ भी नहीं था, बहुत मेट्रो सिटीज़ वगैरह में ही लोग,
नहीं, हाँ हाँ, मेट्रो सिटीज़ में था ज़्यादातर और इतना इतना नहीं जानते थे।
एक क्यूरियोसिटी थी। हाँ, टीयर टू टीयर थ्री में तो लोग बहुत कम इन्वॉल्व होते थे।
हम्म
तो बहुत आप बहुत सीनियर सीनियर हैं और सीनियर के साथ में बहुत अच्छा एक्सपीरियंस भी आपका रहा होगा डेफिनेटली, और आपने वही एक्सपीरियंस हम आज आज आपसे निकलवाएंगे। तो चलिए बिना किसी देरी के, एक जो क्वेश्चन सबसे दिमाग में रहता है, नए लोग जो आए हैं, जो online business करना चाहते हैं, कम बजट है, ज़्यादा बजट भी नहीं है, लाख रुपए के आसपास बजट होता है लोग नॉर्मली, तो एक नया सेलर amazon पे या फिर आ, किसी भी प्लेटफॉर्म पे अगर वो अपना बिजनेस स्टार्ट करना चाहता है तो वो कैसे करे, क्या प्रोसेस होता है, वो आप बताइए।
हम्म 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 हम्म। दानिश भाई देखिए, अगर अपने लिमिटेड बजट के साथ में शुरू करने जा रहे हैं ना, तो यहाँ पे दो चीज़ अपने को देखने वाली है।
जी।
एक तो जो बेसिक रिक्वायरमेंट्स होती है, जैसे मान लीजिए आपको एक कंप्यूटर चाहिए, एक प्रिंटर चाहिए, तो वो हमें सबसे पहले बेसिक्स ही लेके चलना पड़ता है कि भाई जिनसे अपना काम चल जाए, है ना।
हम्म हम्म
एक कंप्यूटर हो गया, एक अपना प्रिंटर हो गया, इनसे अपना काम हो जाता है।
जी।
इंटरनेट कनेक्शन आजकल सबके पास में है ही, ठीक है। अपना एक स्पेस है जहाँ से आप बिजनेस ऑपरेट कर सकते हैं।
बिल्कुल।
उसके बाद में जो मेन इन्वेस्टमेंट अपना होता है ना, वो होता है इन्वेंट्री पे, जो प्रोडक्ट अपने परचेज कर रहे हैं, जो प्रोडक्ट अपने खरीद रहे हैं। अब यहाँ पे ना इन्वेंट्री प्लानिंग बहुत ज़रूरी है।
जी।
अगर हम शुरू में ऐसे प्रोडक्ट्स के साथ में जा रहे हैं जो कॉस्टली प्रोडक्ट है, मान लीजिए एक लाख का अपना बजट है, ठीक है, एक लाख का अपना बजट है और अपने ऐसे प्रोडक्ट लेके आ रहे हैं जिसकी एक प्रोडक्ट की परचेज वैल्यू मान लीजिए पाँच हज़ार रुपये है, ठीक है, तो एक लाख रुपए अपने उसकी बीस क्वांटिटी खरीदने में खर्च हो जाएंगे, अपने स्पेंड हो जाएंगे सारे के सारे।
जी। हम्म हम्म
तो शुरुआत में अगर अपने ऐसे प्रोडक्ट रखते हैं जिनकी वैल्यूज़ कम हो, तो उसमें क्या है कि अपने ज़्यादा एक्सपेरिमेंट कर पाते हैं, ज़्यादा प्रैक्टिकल कर पाते हैं और ज़्यादा इन्वेंट्री या फिर ज़्यादा एस के यूज़ रख पाते हैं उसके अंदर।
बिल्कुल बिल्कुल बिल्कुल।
तो ये मस्ट इंपॉर्टेंट है।
जी जी
अगर अपने कॉस्टली प्रोडक्ट्स के साथ में जा रहे हैं तो हमको मेक श्योर होना पड़ेगा कि जो प्रोडक्ट हम लेके आ रहे हैं उनकी हमें सेल मिलेगी ही मिलेगी। अगर हम कंफ्यूज्ड है या हमें पता नहीं है कि भाई हम जो बेचने जा रहे हैं वो बिकेगा कि नहीं बिकेगा, या फिर क्योंकि क्या होता है देखिए, एक स्ट्रेटेजी सब पे अप्लाई नहीं हो सकती। जैसे ही प्रोडक्ट कैटेगरी चेंज हो होती है, आपकी स्ट्रेटेजी चेंज हो जाती है, पूरा मार्केट उसका बदल जाता है, ठीक है, चाहे आप ऑफलाइन कर रहे हो चाहे ऑनलाइन कर रहे हो।
बिल्कुल।
तो उसमें ऐसा है कि अगर आप देखना चाहते हो कि भाई कौन से मार्केट प्लेस पे आपको कैसा रिस्पॉन्स मिल रहा है, कौन से प्लेटफॉर्म पे आपको कैसा रिस्पॉन्स मिल रहा है, तो शुरुआत में ऐसे प्रोडक्ट्स अपने चूज़ कर सकते हैं जो जिनकी वैल्यू कम हो और थोड़े सस्ते प्रोडक्ट्स हो, तो उसमें क्या है कि ज़्यादा अपने एक्सपेरिमेंट कर पाएंगे और कम बजट के साथ में अपने जो अच्छे तरीके से इसको चला पाएंगे।
अच्छा अर्जुन भाई, जब प्रोडक्ट की बात होती है तो लोग ये सबसे ज़्यादा क्वेश्चन यही रहता है माइंड में, मेरे भी रहता है कि वो पर्टिकुलर निश में जाएं या फिर एक जनरल स्टोर में कुछ भी वो सेल करें।
देखिए, अगर आप मार्केट प्लेस पे सेल कर रहे हो तो मार्केट प्लेस पे तो आप को ज़रूरी नहीं है कि भी आप एक निश में जाएं, आप ट्रेंडिंग प्रोडक्ट्स के साथ में खेल सकते हैं मार्केट प्लेस प्लेस पे स्पेशली।
ओके।
लेकिन अगर आप अपने खुद के स्टोर पे जा रहे हो तो वहाँ पे मैं रिकमेंड करता हूँ कि आप एक निश के साथ में जाए तो ज़्यादा बेहतर है कंपेरेटिवली।
हम्म। हाँ, मतलब अपनी वेबसाइट हो तो निश ही बेस्ट रहता है।
हाँ, अपनी वेबसाइट पे हो तो निश बेहतर है। अगर आप मार्केट प्लेस पे जा रहे हो तो वहाँ पे आप जनरल जो भी ट्रेंडिंग प्रोडक्ट है उनके साथ भी कर सकते हो, क्योंकि वहाँ पे बेसिकली क्या रहता है, कस्टमर है ना ये सोच के जाता है कि उन्हें amazon से परचेज करना है या फ्लिपकार्ट से परचेज करना है, वहाँ पे सारे प्रोडक्ट मिल जाएंगे। तो अगर वहाँ पे अपने पास में ट्रेंडिंग प्रोडक्ट है और अपने उनको अच्छे से रैंक करवा पाते हैं, जो भी अपनी मार्केटिंग स्ट्रेटजी वो लगा के अगर अपने वहाँ पे रैंक करते हैं तो कोई इशू नहीं है इसके अंदर। अगर अपने ट्रेंडिंग प्रोडक्ट्स के साथ में भी जा रहे हैं या फिर मल्टीपल कैटेगरीज में कर रहे हैं तो कर सकते हैं। इवन मैं भी मल्टीपल कैटेगरीज में ही कर, करता हूँ मार्केट प्लेसेस के ऊपर।
जी। चलिए, ये बात तो गई इन्वेस्टमेंट की कि प्रोडक्ट कैसे रखने हैं, प्रोडक्ट और इन्वेस्टमेंट कितना करना है। अभी कुछ तीन चीज़ों की ज़रूरत होती है कोई बिजनेस करने के लिए, इन्वेस्टमेंट, स्किल और आपका इक्विपमेंट्स, लीगल, जिसको हम आ, वो भी बोल सकते हैं कि लीगल डॉक्यूमेंटेशन क्या चाहिए।
लीगल डॉक्यूमेंटेशन, हाँ जी हाँ जी।
जी, तो इसमें आप तीनों पे बताइए कि लीगल डॉक्यूमेंट्स क्या चाहिए और क्या क्या स्किल की ज़रूरत है। इन्वेस्टमेंट तो अपना पार्ट हो ही गया।
देखिए, लीगल डॉक्यूमेंट्स में ऐसा है कि अपने को सिर्फ यहाँ पे जी एस टी नंबर चाहिए सेल करने के लिए, चाहे अपने amazon पे सेल करते हैं, फ्लिपकार्ट पे सेल करते हैं, चाहे अपनी वेबसाइट पे सेल करते हैं, ई कॉमर्स किसी भी प्लेटफॉर्म पे अपने सेल कर रहे हैं तो अपने को जी एस टी नंबर की रिक्वायरमेंट होगी। इसके अलावा कोई भी रिक्वायरमेंट नहीं है ऑनलाइन सेल करने की।
ओके।
लेकिन अगर आपके प्रोडक्ट प्रोडक्ट की कोई स्पेशल रिक्वायरमेंट है, मान लीजिए आप ऐसा कोई प्रोडक्ट बेच रहे हो जिस प्रोडक्ट के लिए एक्स्ट्रा से कोई भी सर्टिफिकेट या फिर कुछ ऐसा लगता है तो उसकी वहाँ पे रिक्वायरमेंट होगी। जैसे फूड प्रोडक्ट बेचते हैं अपने, तो उसमें अपना जो एफ एस एस I का लाइसेंस रहता है वो लगता है उसके अंदर, ठीक है।
जी जी।
अपने मेडिकल से रिलेटेड प्रोडक्ट बेचते हैं तो उनमें उनका अलग से लाइसेंस रहता है तो वो उसमें रहता है।
ये तो हो गई लाइसेंसिंग की बात। अगर हम बात करें कि स्किल क्या क्या ज़रूरी है।
स्किल्स में देखिए आपको ऐसा है कि अगर आपको थोड़ा बहुत डिज़ाइनिंग आती है तो वेल एंड गुड है, क्योंकि amazon पे अगर आप अपने प्रोडक्ट जैसे मान लीजिए लिस्ट कर रहे हैं, ठीक है, तो उसमें अगर आप अपने प्रोडक्ट को थोड़ा सा इन्फोग्राफिक बना के, मतलब जैसे प्रोडक्ट पे पूरा डिज़ाइनिंग करके अपने एक्सप्लेन कर पाते हैं तो वेल एंड गुड है, वहाँ पे उसका काम लगता है, ठीक है।
हम्म हम्म।
उसके बाद में बाकी स्किल्स तो लगभग आजकल ए आई कर ही दे रहा है, कंटेंट राइटिंग का काम ए आई से हो जा रहा है। अगर आप प्रोडक्ट लिस्ट करने जा रहे हो उसकी डिटेल डिस्क्रिप्शन वगैरह लिखनी है तो वो आप ए आई से लिखते हो, ठीक है।
बिल्कुल।
थोड़ा बहुत मार्केटिंग की आपको नॉलेज होनी चाहिए, ये आपके स्किल होने चाहिए कि भी आप अपने प्रोडक्ट को कैसे रिप्रेजेंट कर रहे हो, कैसे उनकी जो है वो मार्केटिंग कर रहे हो। <clears throat> तो डिज़ाइनिंग हो गया और थोड़ा बहुत बेसिक आपको कंप्यूटर नॉलेज होना चाहिए, जिससे आप क्या है कि जो मतलब क्या है कि एरर रहते हैं डे टू डे अपने जो भी बिजनेस करने जा रहे हैं ना, तो तो डे टू डे लाइफ में ना बहुत सारे एरर्स आते हैं, मतलब कुछ ना कुछ कुछ ना कुछ प्रॉब्लम्स आती है।
ओके। जी जी।
तो अगर अपना कुछ स्किल है, जैसे मान लीजिए अपने कंप्यूटर को अच्छे से ऑपरेट करना जा, जानते हैं, तो कहीं पे कोई छोटे मोटी दिक्कत होती है तो हम उनको जो वो सोल्व कर पाते हैं, वरना फिर अपने को उसमें क्या है एक्सपर्ट की वो चाहिए, हेल्प चाहिए।
चलिए अर्जुन भाई, आपने बता दिया कि इन्वेस्टमेंट कितना चाहिए, क्या स्किल चाहिए, क्या लीगल डॉक्यूमेंट्स चाहिए।
हम्म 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 हम्म
अच्छा, एक नया सेलर जब amazon पे आता है, लो बजट होता है इनिशियली, कोई इतने हाई बजट से तो नहीं आते, और इंडियन हम मेंटेलिटी यही है कि कम बजट से ही कोई मतलब रिस्क ले पाते हैं।
हम्म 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 हम्म
तो एक नए सेलर को कैसे, मतलब क्या क्या पॉइंट उसको माइंड में रखना चाहिए, वो ग्रो कैसे करे?
हम्म हम्म। देखिए, अगर amazon के कॉन्टेक्स्ट में अपने बात करें ना कि भी amazon पे अगर कोई नया सेलर आ रहा है लिमिटेड बजट के साथ में, तो उनको ग्रो कैसे करना है।
जी। हम्म हम्म।
तो एक तो मैंने पहले बताया कि अगर अपने ऐसे प्रोडक्ट्स चूज़ करते हैं जिनकी परचेजिंग वैल्यू कम हो, कम का मतलब दो सौ, तीन सौ, चार सौ, पाँच सौ रुपये तक, तो उनमें क्या एक तो अपनी ज़्यादा इन्वेंट्री रख पाएंगे, ज़्यादा एक्सक्यूज़ रख पाएंगे और उन पर जो अलग अलग एक्सपेरिमेंट कर पाएंगे।
जी जी।
ये ना पूरा का पूरा खेल एक्सपेरिमेंट का है। हम भी एक्सपेरिमेंट करते हैं, आज दस साल हो गए मेरे को करते हुए, लेकिन फिर भी बहुत सारे प्रोडक्ट्स ऐसे होते हैं जो नहीं चलते, ठीक है। उनमें हम कितना ही ऐड चला लें, कितना ही कुछ चला लें, जब सामने डिमांड ही नहीं है, जब कस्टमर उनको पसंद ही नहीं कर रहा, तो वो नहीं बिकेंगे, है ना। तो हमने तो अपनी तरफ से प्रोडक्ट लगा दिए पूरा एकदम सोच के, लेकिन कस्टमर वाला पार्ट वो कस्टमर ही देखते हैं कि भी उन्हें लेना है कि नहीं लेना।
जी बिल्कुल।
तो मेन चीज़ ये है कि एक तो अपने ज़्यादा प्रोडक्ट्स के साथ में अगर एक्सपेरिमेंट करते हैं, मान लीजिए ज़्यादा एसकेयूज रखते हैं, तो चांसेस होते हैं कि भी हमारे ऑर्डर्स हमें मिले। दूसरा क्या है, हम एडवर्टाइजिंग कर सकते हैं amazon के ऊपर, कैंपेन चला सकते हैं, पेड एडवर्टाइजिंग जिसको बोलते हैं। तो वहाँ पे क्या इनिशियली लेवल पे हम अपने प्रोडक्ट रैंक करवा सकते हैं।
जी जी जी।
जैसे मान लीजिए मैंने आज अपना एक प्रोडक्ट लिस्ट किया शर्ट कैटेगरी में, ठीक है, मैं कोई शर्ट बेचना चाहता हूँ, तो amazon पे अगर आप शर्ट लिख के सर्च करोगे तो आपको बहुत सारी शर्ट्स मिल जाएगी वहाँ पे, है ना। और ज़्यादातर जो बायर्स होते हैं वो एक पेज या दो पेज तक ही स्क्रॉल करते हैं, उससे आगे नहीं जाते हैं।
बिल्कुल।
उन पर अगर उनको प्रोडक्ट मिल जाता है तो वो वहाँ से ही जो है वो परचेज कर लेते हैं।
हम्म हम्म,
तो ये फिर वहाँ पे ज़रूरी हो जाता है कि भाई हम एडवर्टाइजिंग करके जो है वो अपने प्रोडक्ट को रैंक करवाएं पर्टिकुलर जो भी कीवर्ड्स हैं उनके ऊपर। और एडवर्टाइजिंग में भी मैं नए सेलर्स के लिए ना यहाँ पे एक एडवाइस देना चाहता हूँ कि यहाँ पे ना एक ए सी ओ एस रहता है, एडवर्टाइजिंग कॉस्ट रहती है कि भी अपने कितना एडवर्टाइज किया और उसके बदले में हमको जो वो कितनी सेल मिली है।
ओके।
तो ए सी ओ एस जितना कम रहता है उतना ही अच्छा है हमारे लिए। जैसे कि मान लीजिए मैंने हज़ार रुपये स्पेंड किए और उसके ऊपर मैंने जो है वो दस हज़ार रुपये की सेल ली, ठीक है, तो यहाँ पे जो मेरा ए सी ओ एस है ना वो दस परसेंट हो गया, ठीक है।
हम्म हम्म,
इसको अपने जितना कम रख पाएँ उतना हमारे लिए बेहतर है, क्योंकि एक लेवल के बाद में क्या रहता है, जैसे मान लीजिए हमारा ए सी ओ एस पंद्रह परसेंट या बीस परसेंट जा रहा है, तो उसमें क्या होगा, उसमें फिर हमारे प्रॉफिट भी नहीं रहेगा और लॉस होने के चांसेस भी जो वहाँ पे हो जाते हैं। तो एडवर्टाइजिंग में ये चीज़ हमें बहुत ध्यान देने वाली है कि भी अपने जो ए सी ओ एस है ना उसको हम मेंटेन करके रखें या फिर कम से कम रखें, क्योंकि मैंने देखा है कि काफ़ी सेलर्स क्या करते हैं, वो एड रन कर देते हैं और उसके बाद में उसको चेक भी नहीं करते हैं कि उनकी एड की क्या परफॉर्मेंस आ रही है, कैसा चल रहा है, ए सी ओ एस जो कितना रह रहा है, प्रॉफिट कितना रह रहा है।
ओके।
तो ये चीज़ें अपने को देखनी बहुत ज़रूरी है। दूसरा, नए सेलर के लिए मेरे को लगता है कि ये प्रॉफिट कैलकुलेशन करना, देखिए अगर अपने रिटेल ऑफलाइन दुकान चला रहे हैं ना, वहाँ पे प्रॉफिट कैलकुलेशन ज़्यादा कॉम्प्लेक्स नहीं होता। वहाँ पे सिंपल सी चीज़ है कि भी अपने कोई भी प्रोडक्ट जो है वो पचास रुपये का खरीदा, सत्तर रुपये का कस्टमर को दे दिया, that's it, बीस रुपये हमने कमा लिए, उसमें सिंपल सा रहता है।
जी
लेकिन यहाँ पे क्या रहता है, यहाँ पे ना कमीशन रहता है कंपनी का, ठीक है, उसके बाद में कोरियर चार्जेस रहते हैं, उसके बाद में अपनी पैकेजिंग की कॉस्ट होती है, फिर उसके बाद में अपनी मैन पावर भी लगती है अगर अपने प्रोडक्ट पैकेजिंग या फिर वो सब करवाते हैं तो। उसके बाद में रिटर्न्स आते हैं तो उसमें भी हमारा जो है वो कुछ लॉस होता है। उसके बाद में अगर एडवर्टाइजिंग कर रहे हैं तो उसमें ए सी ओ जो है वो अलग से रहता है। तो ये ओवरऑल है ना, ये कई बार सेलर्स के लिए काफ़ी कंफ्यूजिंग हो जाता है या फिर उनको कैलकुलेट करना एग्जैक्ट अपने प्रॉफिट को काफ़ी कॉम्प्लेक्स हो जाता है। तो जब भी सेल करें amazon पे या किसी भी मार्केट प्लेस पे या फिर अपने स्टोर पे स्पेशली, तो ये करें कीजिए आप है ना, एक एक्सेल में पूरी डिटेल बना लीजिए कि भी आप किस प्राइस पॉइंट पे सेल कर रहे हो, उसको क्या प्राइस में आपको आया है, कितने इसके अंदर जो है वो टैक्स आपको देने पड़ रहे हैं, उसके बाद में पैकिंग कॉस्ट क्या है, शिपिंग कॉस्ट क्या है, और प्रोडक्ट जो है वो जहाँ से भी आप सोर्स कर रहे हो वहाँ से आपके वेयर हाउस तक आने के चार्जेस क्या हैं, उसके बाद में मैन पावर में आपका कितना लग रहा है, वो सारी चीज़ें हैं ना वहाँ पे मेंशन कीजिए। वो मेंशन करने के बाद में आप देखिए कि भी आपको ओवरऑल जो है वो क्या प्रॉफिट हो रहा है उसके अंदर। तो ये मस्ट इंपॉर्टेंट है।
बिल्कुल, बहुत बहुत इंपॉर्टेंट ये आपने नॉलेज दी है एक नए सेलर के लिए। नए सेलर के लिए जो लोग कर भी रहे हैं, एक्सपीरियंस सेलर भी हैं, वो भी लोग ध्यान नहीं देते इन चीज़ों पे।
हम्म हम्म
बहुत बारीकी आपने बताई बिजनेस की। अच्छा, एक सबसे इंपॉर्टेंट जो क्वेश्चन हमेशा माइंड में रहता है कि लाख रुपए अगर लगा देंगे तो कितना परसेंट रिटर्न उसको मिलने के चांसेस रहते हैं?
हम्म हम्म देखिए जो रिटर्न्स है ना वो एक्चुअली हमें डिपेंड करता है हमारे प्रॉफिट परसेंटेज के ऊपर कि जो प्रोडक्ट मैं लेके आ रहा हूँ ना उसके अंदर या फिर जिस कैटेगरी में मैं डील कर रहा हूँ वहाँ पे अपना प्रॉफिट परसेंटेज कितना है।
जी।
अब इसमें ना लोग अलग अलग तरीके से गेम प्ले करते हैं।
हम्म
कुछ क्या करते हैं कि भाई ज़्यादा वॉल्यूम में डील करते हैं लेकिन प्रॉफिट परसेंटेज जो वो अपना कम रखते हैं। कुछ क्या करते हैं कि भाई प्रोडक्ट अपने बीस ही बेचेंगे दिन के, लेकिन उनके अंदर हमको फिफ्टी परसेंट मार्जिन चाहिए ही चाहिए, ऐसा भी रहता है।
हम्म हम्म हम्म।
ठीक है, अगर आपके पास में कोई ट्रेंडी प्रोडक्ट है, यूनिक प्रोडक्ट है और आप उसकी मोनोपोली करना चाहते हो, मतलब वो आपके पास में ही है और मार्केट में उसकी डिमांड है, तो उसके अंदर आप फिफ्टी परसेंट तक मार्जिन रख सकते हो अपना। और अगर आप कॉमन प्रोडक्ट सेल कर रहे हो तो फिर वही पंद्रह से बीस परसेंट तक जो है वो आपका रहेगा।
बहुत ज़्यादा आपने इंपॉर्टेंट चीज़ ये बताई हमारी ऑडियंस को। अब लास्ट में मैं आपसे ये एक क्वेश्चन ये पूछना चाहूँगा कि online business को करने के लिए लोगों का माइंडसेट ऐसा है कि बहुत ज़्यादा टाइम देना पड़ता है या बहुत कम टाइम देना पड़ता है। तो जितने भी ये मार्केट प्लेस हैं, जैसे amazon पे हुआ, तो amazon पे अगर आपका स्टोर है तो कितना टाइम डे में आपको मतलब वहाँ देना पड़ेगा मिनिमम?
देखिए दानिश भाई, टाइम का ऐसा है कि हम कितना आउटपुट उससे चाहते हैं, ठीक है, उस पर भी बहुत सारी चीज़ें डिपेंड करती है। जैसे मान लीजिए मैं यहाँ पे पूरा टाइम जो है वो अपना यहाँ पे दे रहा हूँ, ठीक है।
हम्म
कुछ माइंडसेट ऐसे होते हैं कि भाई चलो अपने को ऐसा है कि भी पार्ट टाइम की तरह इसको लेके चलना है कि भाई अपने को अगर बीस तीस ऑर्डर आ जाए डेली का उतना ही करना है अपने को, है ना। जैसे मान लीजिए कुछ अलग चल रहा है, जैसे मान लीजिए मेरा यूट्यूब का अलग से चल रहा है, मेरे को ऐसा है कि भाई मेरे को फोकस यूट्यूब पे करना है, amazon से अपने को दस बीस ऑर्डर आ गए तो ठीक है।
जी जी
तो उसमें क्या है कि मैं अगर अपना आधा दिन भी दूँ तो ठीक है, that's that's okay.
लेकिन अगर मेरे को फुल फोकस में करना है तो इसको पूरा दिन मेरे को देना पड़ेगा या पूरा टाइम जो है वो यहाँ पे देना पड़ेगा। हाँ, एक लेवल के बाद में अपने काम को डेलीगेट कर देते हैं, अपने टीम रख लेते हैं, ग्रो हो जाते हैं, उसके बाद में ठीक है अपना टाइम वहाँ पे बच जाएगा। लेकिन इनिशियली लेवल पे हमें टाइम देना पड़ता है। देखिए आप प्रोडक्ट सोर्स करोगे, उसके बाद में उनकी लिस्टिंग करवाओगे, उसके बाद में स्ट्रेटेजीज बनाओगे, क्या मार्केटिंग स्ट्रेटेजीज है, उसके बाद में कैंपेन चलाओगे, ठीक है, ऑर्डर्स लेने, फिर ऑर्डर्स को पैक करवाना या प्रोसेस करवाना, तो इसमें टाइम जाता है आपका और टाइम देना पड़ता है।
जी
अगर मैं ऐसा बोलूँ कि भाई आपको एक दो घंटा देना है आपका काम हो जाएगा, तो ये मेरे को लगता है सही बात नहीं होगी। कोई भी बिजनेस हो टाइम देना ही पड़ता है। अगर आप यूट्यूब भी कर रहे हैं तो भी आपको टाइम देना पड़ेगा, आप ऑनलाइन सेलिंग कर रहे हैं तो भी आपको टाइम देना पड़ेगा, ऑफलाइन शॉप कर रहे हैं तो भी आपको टाइम देना पड़ेगा।
बिल्कुल बिल्कुल
बिजनेस क्या शुरू शुरू के दिनों में ना टाइम मांगता है। कुछ भी आप नया करने जाओ शुरू के दिनों में आपको पूरा टाइम देना पड़ेगा, पूरा टाइम पूरी एनर्जी वहीं पर देनी पड़ेगी।
ट्रू, बिल्कुल बिल्कुल अग्री।
एक लेवल के बाद में ठीक है आपके पास में टाइम भी बच जाता है, आपके पास में पैसा भी बच जाता है, वो आप दूसरी जगह पे कर सकते हो, लगा सकते हो उसको। शुरू में आपको पूरा टाइम जो है वो उसमें देना पड़ेगा।
तो बहुत बहुत शुक्रिया अर्जुन जी आपका। और मैं ऑडियंस से रिक्वेस्ट करूंगा कि मैं डिस्क्रिप्शन में अर्जुन भाई का जो यूट्यूब चैनल है उसका लिंक दे दूंगा, जहां पर बहुत ज़्यादा वैल्यूएबल इन्फॉर्मेशन आपको मिलेगी अगर आप अमेज़ॉन या किसी भी मार्केट प्लेस पे प्रोडक्ट सेल करना चाहते हो। और ऐसी ही इंटरव्यू मैं कोशिश करूंगा कि आपके लिए नए नए लेके आते रहूं। तो एक बार फिर आपका अर्जुन जी बहुत बहुत शुक्रिया, आपने हमारी Audience के साथ में इतने अपने टेन साल की जो जर्नी थी उसका जो निचोड़ जिसको हम कह सकते हैं वो शेयर किया, और एक नए सेलर कैसे इस्टेब्लिश करे बिजनेस मार्केट प्लेस पे वो आपने बताया।
Thank you.
बहुत बहुत शुक्रिया आपका। तो दोस्तों इस तरह की वीडियो हम लेके आते रहेंगे। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में एक नए टॉपिक के साथ। मुझे दीजिए इजाज़त। जय हिंद, जय भारत।